ये वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि कल के दिन bank nifty और nifty में किस तरीके का मोमेंटम हो सकता है और उसके पीछे का लॉजिक क्या है as per the price action and as per the option chain analysis. तो सबसे पहले हम लोग bank nifty का प्राइस एनालिसिस कर लेते हैं। यहाँ पे आपके सामने मैंने bank nifty का 15 मिनट का स्पॉट का चार्ट लगाया हुआ है। अगर आज देखोगे आज तो मार्केट गैप अप ओपन होने के बाद यहाँ पे मार्केट ने एक कैंडल पैटर्न बनाया। इस कैंडल पैटर्न के बाद मार्केट ने एक कंटिन्यूअस गिरावट दिखाई दी। तो ये जो इवनिंग स्टार पैटर्न है, ये इवनिंग स्टार पैटर्न के बाद जो गिरावट हुई उसके बाद मार्केट एक कंसोलिडेशन की फेज में चला गया है। इस रेंज बाउंड फेज के लिए हमें तैयार रहना था और इसके ब्रेकआउट के लिए भी अभी तैयार रहना है। तो अगर कल के दिन मार्केट फ्लैट ओपन होता है और फ्लैट ओपन होने के बाद इस लेवल को अपसाइड की तरफ ब्रेक करता है तो उस केस में हम लोग क्या करेंगे, 38,700 का जो कॉल है वो 38,700 के कॉल को हम लोग यहाँ पर बाय कर लेंगे। हमारा फर्स्ट टारगेट जो रहेगा वो अड़तीस हज़ार अड़तीस हज़ार नौ सौ का रहेगा और सेकंड टारगेट जो रहेगा वो उनतालीस हज़ार के करीब का रहेगा। अगर नीचे की साइड मार्केट ब्रेकडाउन देता है तो उस केस में हम लोग छोटे क्वांटिटी के साथ या आधे क्वांटिटी के साथ ट्रेड कर सकते हैं। नीचे की साइड में ये 38,640 का जो लेवल है उसको ब्रेकआउट करने के बाद उस केस में हम लोग 38,600 का जो पुट है वो 38,600 के पुट को हम लोग यहाँ पर बाय कर सकते हैं और हमारा नीचे की साइड में फर्स्ट टारगेट जो रहेगा ये ये वाला लेवल रहेगा, क्योंकि इसी लेवल से मार्केट बाउंस बैक हो चुका था। यहाँ पे एक अच्छा खासा ओपन इंटरेस्ट का भी तेजी का पोजीशन बन चुका था। तो दोबारा मार्केट इस लेवल पर आएगा तो बाउंस बैक देने की प्रोबेबिलिटी है। अगर कल मार्केट गैप डाउन के साथ ओपन होता है तो इस लेवल से भी बाउंस बैक मार्केट दे सकता है। तो उस केस में हम लोग क्या कर सकते हैं, 38,500 का जो कॉल है वो 38,500 के कॉल को हम लोग यहाँ पर बाय कर सकते हैं। ये बहुत ही बढ़िया बाइंग का एक इंपॉर्टेंट लेवल कल के लिए हमारे लिए बन सकता है, लेकिन यहाँ पे एक प्राइस एक्शन का पैटर्न बनना चाहिए। अभी देख लेते हैं कि ऑप्शन चेन हमें क्या इंडिकेट कर रहा है। यहाँ पे मैंने आपके सामने bank nifty का ऑप्शन चेन लगाया हुआ है 18 नवंबर के वीकली एक्सपायरी वाला। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो उनतालीस हज़ार के ऊपर उनतीस लाख का ओपन इंटरेस्ट है, जिसमें से 14 लाख मतलब मोर देन 50% आज ही के दिन जुड़ा हुआ है। और ये 38,500 का जो स्ट्राइक प्राइस है वहाँ पे पुट की साइड में हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट है 18 लाख शेयर्स का, लेकिन यहाँ पे आज कुछ ज़्यादा एडिशन नहीं हो चुका है। मतलब ये पुराने वाले जो तेज़ी करने वाले हैं, ये पुराने वाले तेज़ी करने वाले ही यहाँ पर मेंटेन हुए हैं। तो कल के दिन हम लोग क्या करेंगे, सवा नौ बजे के बाद मार्केट जब ओपन हो जाएगा तो देखेंगे कि इस लेवल पर किस तरीके का ओपन इंटरेस्ट बन रहा है और फिर उस हिसाब से हम लोग डिसीजन लेंगे कि हमें क्या करना पड़ेगा। कल के दिन अगर मार्केट में यहाँ से लोग एग्जिट हो जाते हैं तो हम लोगों के लिए तैयार रहना पड़ेगा कि मार्केट में शॉर्ट कवरिंग का एक बड़ा मोमेंटम आ सकता है और ये उनतालीस हज़ार के ऊपर अच्छा खासा हमें एक रैली भी दिखाई दे सकता है। तो ये दोनों जगह पे कल ऑब्जर्वेशन कीजिए कि किस तरीके का ओपन इंटरेस्ट मार्केट में ऐड हो रहा है या फिर वहाँ से एग्जिट हो रहा है।
तो उस हिसाब से हम लोग डिसीजन ले लेंगे। मैं अपने इस फ्री वाले Telegram Channel में अपडेट कर दूंगा कि ऑप्शन चेन के हिसाब से क्या लग रहा है। यहाँ पे मैं nifty banknifty के ऑप्शन के सिग्नल्स भी फ्री ऑफ कॉस्ट देता हूँ। ये फ्री वाले Telegram Channel का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने डाला हुआ है, जहाँ पे 1,55,000 से ज़्यादा लोग जुड़े हुए हैं और यही एकमात्र अपना ऑफिशियल चैनल है। अभी देख लेते हैं कि nifty हमें क्या इंडिकेट कर रहा है। nifty में अगर आप देखोगे तो मार्केट अच्छा खासा स्ट्रेच हो चुका था, उसके बाद जब गैप अप के साथ ओपनिंग हो गया तो वहाँ से मार्केट ने नीचे की तरफ का मोमेंटम दिखा दिया, मतलब यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग स्टार्ट हो चुका है। अभी यहाँ पे जो प्रॉफिट बुकिंग स्टार्ट हो चुका है उसके बाद हम लोग देखेंगे कि एफ आई आई का डेटा हमें क्या इंडिकेट कर रहा है, उससे हमें आइडिया आ जाएगा कि यहाँ पे सेलिंग का position, fresh short position initiate हुआ है क्या। अगर यहाँ पे बहुत ज़्यादा फ्रेश शॉर्ट के पोजीशन इनिशिएट होते हैं तो डाउन साइड का हमें फॉल जो मिलेगा वो फॉल बढ़िया मिलेगा। अगर इधर एफ आई आई के डेटा में ज़्यादा पोजीशन नहीं मिलेंगे तो मार्केट बाउंस बैक देने की ज़्यादा प्रोबेबिलिटी रहेगी। तो कल के दिन मार्केट अगर फ्लैट गैप, थोड़ा सा गैप अप या थोड़ा सा गैप डाउन ओपन होता है और उसके बाद इस नीचे वाले लेवल को 18,071 के लेवल को डाउन साइड की तरफ ब्रेक करता है तो उस केस में हम लोग 18,100 का जो पुट है वो 18,100 के पुट को हम लोग यहाँ पर बाय कर सकते हैं और हमारा जो स्टॉप लॉस रहेगा वो मात्र 15 से 20 पॉइंट का स्टॉप लॉस रहेगा और टारगेट जो रहेगा वो टारगेट हमारा 40 से 50 पॉइंट का यहाँ पर मिल सकता है। अगर ऊपर की साइड में हम लोग देखेंगे तो कंफर्म लेवल नहीं मिल रहा है, क्योंकि ऊपर की साइड में अगर ब्रेकआउट हमें चाहिए तो मिनिमम इस लेवल को दो बार टेस्ट करने के बाद अगर ब्रेकआउट मिलता है तो उसमें हमारा प्रोबेबिलिटी मतलब सक्सेस रेट ज़्यादा रहता है। फिलहाल अभी उस तरीके का स्ट्रक्चर नहीं बना है, तो कल के दिन हम लोग प्राइस एक्शन बनने तक वेट करेंगे, फिर उसके बाद उसको ओपन इंटरेस्ट के डेटा के साथ क्लब करके एनालिसिस करेंगे। अभी देख लेते हैं कि ओपन इंटरेस्ट का डेटा हमें क्या इंडिकेट कर रहा है। यहाँ पे मैंने आपके सामने nifty का ऑप्शन चेन लगाया हुआ है 18 नवंबर के वीकली एक्सपायरी वाला। अगर यहाँ पे आप देखोगे तो 18,200 का जो स्ट्राइक प्राइस है जिसमें हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है तिरपन लाख शेयर्स का, जिसमें से 28 लाख शेयर आज ही के दिन बने हुए हैं, मतलब ये एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा। आज लोगों का भरोसा भी इस लेवल के ऊपर बढ़ रहा है, तो ये एक हमारे लिए अच्छी बात है। अगर नीचे की साइड में देखोगे तो 18,000 का जो लेवल है वहाँ पे पुट की साइड में 40 लाख शेयर्स का ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है, लेकिन उसमें से 11 लाख शेयर्स एग्जिट हो चुके हैं, मतलब जो तेज़ी करने वाले लोग हैं उनका भरोसा इस लेवल से थोड़ा कम हो चुका है। तो ये लेवल हमारे लिए क्रूशियल लेवल का काम करेगा। जब तक मार्केट इस लेवल के ऊपर रहेगा तब तक हम लोग बाय के पोजीशन को इनिशिएट कर सकते हैं, इजीली ट्रेड कर सकते हैं। लेकिन अगर 18,000 लेवल के नीचे मार्केट आ जाता है तो हम लोगों को बहुत ही कॉशियसली ट्रेड करना पड़ेगा, क्योंकि फिर यहाँ पे सेलर्स का जो राइटर्स रहते हैं उनका सेंटीमेंट चेंज हो जाएगा और वो यहाँ पर मार्केट में नीचे का मोमेंटम एक्सपेक्ट करेंगे, तो हम लोगों को भी उनके एक्सपेक्टेशन के हिसाब से ही अपना पोजीशन बनाना पड़ेगा।
जो लोगों को ऑप्शन चेन का एनालिसिस का फ्री का कोर्स करना है उसके डिटेल्स मैंने Telegram Channel के ऊपर दिए हुए हैं और Telegram Channel का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने डाला हुआ है। अभी यहाँ पे कुछ बातों के ऊपर आपको फोकस करना पड़ेगा कि यहाँ पे इंट्राडे में कितना ओपन इंटरेस्ट ऐड होता है और टोटल ओपन इंटरेस्ट कितना होता है। इसके ऊपर हमें प्रिडिक्ट करना रहता है कि मार्केट में जो कवरिंग का रैली आ जाएगा वो एकदम फास्ट आ जाएगा या धीरे धीरे आ जाएगा। अगर फास्ट रैली आ जाता है तो उसमें ऑप्शन के प्रीमियम बहुत ही फास्ट बढ़ते हैं, तो हम लोगों को एज अ ऑप्शन बायर ज़्यादा प्रॉफिट होता है। अगर धीरे धीरे ऑप्शन के प्रीमियम बढ़ते हैं तो उतने टाइम तक एक नोवाइस ट्रेडर पोजीशन को होल्ड नहीं कर सकता, प्लस ये प्रीमियम डीके में भी हमारा थोड़ा लॉस हो जाता है। तो ये हम लोग कैसे कंक्लूड कर सकते हैं, ये हम लोग कंक्लूड कर सकते हैं यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट की क्वांटिटी कितनी है उस क्वांटिटी के हिसाब से। तो इसके ऊपर भी आप फोकस करना चालू कीजिए और इसी तरीके के ज़्यादा से ज़्यादा एजुकेशनल वीडियो देखने के लिए इस वीडियो को लाइक कीजिए। वीडियो को लाइक करने के बाद अपना जो YOUTUBE का एजुकेशनल चैनल है उसको सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकॉन का बटन दबा दीजिए, तो जैसे ही मैं कोई नया वीडियो लगाऊंगा इमीडिएट आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट एजुकेशनल वीडियो में। Thank you very much.